हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से आप DSSSB के पोर्टल पे नर्सरी टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है, किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करने हैं, पेमेंट कैसे करना है और सबसे मेन चीज़ जो है एप्लीकेशन फॉर्म में क्वालिफिकेशंस को कैसे एंटर करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। फोटो सिग्नेचर से लेके फाइनल सबमिट तक सारी चीज़ें बताऊंगा, तो कृपया कर वीडियो को स्किप ना करें एंड वीडियो को पूरा देखें ताकि ए टू जेड आपको क्लियरिफिकेशन मिले इसके लिए। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वेबसाइट की। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप टाइप भी कर सकते हैं D S S B online dot N I C dot N I. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे दिख रहा होगा ऑप्शन, इस पे आपको सबसे पहले क्लिक करना है। अगर आप न्यू यूजर हो तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स है उसको फिल करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप आपको अपना नाम फिल करना है, देन यहाँ पे री एंटर कर लेना है। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है यहाँ पे एज पर क्लास टेंथ इस कैलेंडर की मदद से, एंड then confirm कर देना है। फिर आपको टेंथ का रोल नंबर फिल करना है, फिर उसको री एंटर कर देना है आपको। देन आपको यहाँ पे पासिंग ईयर बताना है कि किस ईयर में आपने टेंथ पास करी है, एंड then confirm कर देना है। फिर यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ से आप जेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं एंड then confirm कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे फादर नेम आपको पुट करना है, तो यहाँ पे आपको फादर नेम एंटर करना है, यहाँ पे री एंटर कर देना है। यहाँ पे आपको अपनी माता जी का नाम लिखना है, यहाँ पे री एंटर कर देना है। अगर आपके स्पाउस का नाम है तो आप स्पाउस नाम डाल सकते हैं, नहीं है तो आप मतलब एंटर कर देना है, नहीं है तो छोड़ देना है इसको। और फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है, जिस पे आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल मिलेंगे, तो उसको रिकन्फर्म कर देंगे एंड then यहाँ पे ईमेल डालेंगे एंड उसको री एंटर कर देंगे। ये करने के बाद यहाँ पे एंड जब गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी मिलेगा, ओटीपी पे ओटीपी मिलेगा। ओटीपी के बाद यहाँ पे आपको मोबाइल पे जो ओटीपी आया उसको यहाँ और जो ईमेल पे आया उसको यहाँ फिर वेरीफाई कर देंगे एंड देन आपको यहाँ पे आगे प्रोसीड करना है। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है और सबसे पहले लिखा है कि आपको आपसे पूछा गया है do want to give Aadhaar as an ID proof, तो यहाँ पे आप यस करना है। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे री एंटर कर देना है आधार नंबर और फिर आधार नंबर जो नाम है आधार कार्ड पे वो लिखना है। उसके बाद री एंटर कर देना है सिंपल। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है, तो यहाँ पे पासवर्ड जो होगा आपका कम से कम आठ कैरेक्टर का होगा, जिसमें एक अपर केस होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, और एक लोअर केस होना चाहिए, एक डिजिट होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। और ये सारी कॉम्बिनेशन के बाद आप पासवर्ड बनाएंगे और फिर यहाँ पे कंफर्म कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिख रखा है कि पासवर्ड एट कैरेक्टर से कम नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आपको री एंटर कर देना है पासवर्ड। फिर यहाँ पे डिक्लेरेशन पे क्लिक कर देना है एंड प्रीव्यू करके आपको अपनी सारी डिटेल देख लेनी है। प्रीव्यू करने के बाद दोबारा इस पर क्लिक करना है एंड देन सबमिट कर देना है। सबमिट के बाद यहाँ पे आपको साइन इन करना है। रजिस्ट्रेशन डिटेल आपको फोन पे मिल गई होगी। आपको यहाँ पे क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, टेंथ का रोल नंबर यहाँ पे डालना है और पासिंग ईयर बता देना है। और यहाँ पे जो पासवर्ड क्रिएट किया था यही यही आपका रजिस्ट्रेशन डिटेल्स है। यहाँ पे वर्चुअल कोड है वो डाल देना है, टाइप कर देना है, साइन इन पे क्लिक कर देना है। साइन इन होने के बाद यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी। यहाँ पे अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। नीचे स्क्रॉल करते रहिए, यहाँ पे आपको नर्सरी टीचर के लिए, असिस्टेंट टीचर के लिए आपको अप्लाई करने का फॉर्म दिख जाएगा। तो ये नौ एक दो हज़ार चौबीस से आप अप्लाई कर सकते हैं। सात दो दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट है। अप्लाई now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे आप पर्सनल डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा गया है प्रेजेंट एड्रेस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस जिसमें हाउस नंबर वगैरह यहाँ पे पिन कोड डाल देना है। अगर दोनों एड्रेस सेम है तो इस पर क्लिक कर देना है और नहीं सेम है तो यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल करना है और पिन कोड फिल करना है। उसके बाद यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से सब कैटेगरी आपसे पूछा गया है कि अगर आप इन किसी भी कैटेगरी में अगर लाई करते हैं, जैसे आप गवर्नमेंट सर्वेंट है, एक्स सर्विसमैन है, या फिर ex serviceman already in civil job में है, या फिर गेस्ट है, या कॉन्ट्रैक्ट टीचर है, तो आप इसके बेस पे अपना क्लिक कर सकते हैं। और उससे आपसे पूछा गया है कि क्या किसी भी एजेंसी ने आपको किसी भी एग्जाम में डिबार्ड कर रखा है, तो अगर कर रखा है तो येस करना है, नहीं तो नो ही रहने देना है। डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है, सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे फोटो एंड सिग्नेचर सबसे मेन चीज़ है जो आपको अपलोड करना है, ध्यान दीजिएगा। फोटो का साइज जो है इसमें फाइव इंटू सेवन इंच है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, हाइट इंटू विथ देख रखिए। यहाँ पे पिक्सल्स में आपकी विथ होनी चाहिए चार सौ अस्सी पिक्सल होनी चाहिए, हाइट छह सौ बहत्तर पिक्सल होनी चाहिए, इससे कम ही होना चाहिए, ठीक है। जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और यहाँ पे साइज है पचास से तीन सौ के बी यहाँ पे इसका साइज होना चाहिए फोटो का। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए मैं क्या करूँगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। तो इस लिंक पे जाके आप देख सकते हैं पूरा वीडियो की किस तरह से ये सारी चीज़ें करनी है और बड़ी आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। सेम यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करना है जिसका विथ एंड हाइट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। यहाँ पे आपको थंब और यहाँ पे आपको राइट थंब अपलोड करना है, लेफ्ट थंब राइट थंब। तो मैं एक बार अपलोड करके आपको फिर दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने अपलोड कर दिया सारी की सारी चीज़ें और आप भी अपलोड कर जाएंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उसका। नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएंगे तीन पोस्ट, तीन डिपार्टमेंट, ठीक है। तीन डिपार्टमेंट है, तीन पोस्ट है, ठीक है। असिस्टेंट टीचर, असिस्टेंट टीचर ही है और यहाँ पे डिपार्टमेंट नेम है। तो जिस भी डिपार्टमेंट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उन पर क्लिक कर देना। तीनों पे क्लिक करना, मैंने दो पे क्लिक किया ताकि फॉर्म भरने में मेरे को ईजी हो। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। यहाँ से आपको देखिए दो डिपार्टमेंट आ गया, अगर तीन किया होगा तो आपको तीन मिलेगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये जो क्वालिफिकेशन है इस पर आपको क्लिक करना है और ये ध्यान रखिएगा ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये आपके पास होनी चाहिए, अगर नहीं है तो आप नहीं भी अप्लाई कर सकते। इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले ट्वेल्थ सेलेक्ट करना है, then degree और डिप्लोमा आपने जो किया है वो सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से डिसिप्लिन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको परसेंटेज देना है, ठीक है, अप टू टू डेसिमल तक परसेंटेज बता सकते हैं आप। यहाँ पे स्टेट बताना है आपको कौन से स्टेट से आपने कर रखी है। यहाँ पे बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लेता है तो थोड़ा वेट कर लीजिएगा। और पासिंग एंड मंथ ईयर यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है कि किस मंथ ईयर में आपने पास किया। तो यहाँ से हमने ईयर सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा, आप दोबारा आपको ऐड करना है, जो भी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो आपको बारी बारी करके डाल दिया। अब आपको डिग्री और डिप्लोमा सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपको यहाँ से आपने सेलेक्ट कर लिया, फिर आपको यहाँ पे परसेंटेज आपको पुट कर देना है, फिर यहाँ से सेम स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से आप बोर्ड जब सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है एंड then यहाँ पे आपको अगेन क्या कर देना है, पासिंग ईयर आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से पासिंग मंथ एंड यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लेना है और फिर आपको इंसर्ट कर देना है, ठीक है। तो मैंने इंसर्ट कर दिया, ठीक है। इंसर्ट करने के बाद आपको आप दूसरी क्वालिफिकेशन के लिए फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जब सारा फिल हो जाए तब आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आगे बढ़ना है। फिर यहाँ पे देखिए आप मैंने एक तो फिल कर दिया, अब आपको दूसरे के लिए फिल करना है, तो इस पर दूसरे पे क्लिक कर देना है, थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पे आ जाएगा, अब फिर से दोबारा आपको दूसरा सेलेक्ट करना है और उसके लिए आपको फिल करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिख रही है, तो सेम यहाँ पे आपको ट्वेल्थ वगैरह आपको फिल करनी है, ठीक है। अब सेम यहाँ पे मैंने परसेंटेज वगैरह फिल कर ली। यहाँ पे आपको स्टेट फिल करना है, जिस भी स्टेट से आपने कर रखा है, ठीक है। तो जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो क्वालिफिकेशन आपको फिल करनी पड़ेगी, और पहले आपको ट्वेल्थ और फिर डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से आपको फिल करना है। यहाँ पे पासिंग एंड मंथ ईयर आपको फिल कर देना है, ओके। एंड then आपको इंसर्ट कर देना है। यहाँ पे हमने इंसर्ट इंसर्ट कर दिया। अब यहाँ पे दोबारा आपको ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे आपको डिग्री वाला कोर्स जो है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से डिसिप्लिन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे परसेंटेज टाइप कर देना है, जितने भी परसेंटेज आपके आए हों वो टाइप कर देना है। स्टेट टाइप कर देना जिस स्टेट से आपने किया हो, एंड देन बोर्ड यूनिवर्सिटी आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। एंड देन यहाँ पे आपको क्या करना है, पासिंग एंड मंथ ईयर से आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड देन यहाँ पे आपको क्या कर देना है, ये सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट कर देना है। अब यहाँ पे आपने दोनों के लिए क्वालिफिकेशन, दोनों डिपार्टमेंट के लिए क्वालिफिकेशन डाल दी है। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है, pass Hindi at secondary level, do you want to finally save, तो इसको फाइनली सेव कर देंगे, ओके कर देंगे। फाइनली सेव होने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट हो जाने के बाद ये आपका फॉर्म आ जाता है, इसको आपको मैच कर लेना है सारी डाटा। अगर आपको पर्सनल डिटेल्स एडिट करनी है तो ये एडिट कर सकते हो आप, photo, signature, left thumb impression, right thumb impression edit करना है कर सकते हो, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस एडिट कर सकते हो। नहीं एडिट करना है तो डिक्लेरेशन पे क्लिक करो और फिर दोबारा डिक्लेरेशन पे क्लिक कर दो और pay online and submit final application पे क्लिक करेंगे। अब अगर आपने इस देख लिया ये एग्जाम है, इसके लिए अगर आपने पहले ही पेड कर रखा है तो यहाँ पे आप रीवेरीफाई कर सकते हैं, नहीं किया तो पे ऑनलाइन पे क्लिक करके पे करना है। यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स दिख जाएगी, यहाँ पे सिंपली हम एक्सेप्ट करेंगे टर्म एंड कंडीशन को, पे नाउ कर देंगे। बड़ा ही सिंपल है। अब यहाँ पे आपका ऑप्शन खुल जाएंगे, तीन ऑप्शन है आपके पास, debit card, internet banking, UPI. तो आप तीनों की मदद से पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको कार्ड नंबर डालना है, यहाँ पे expiry month and year select कर लेना है, सीवीवी टाइप कर देना है एंड देन जो कार्ड होल्डर पे नेम है वो डाल देना है, पे नाउ पे क्लिक कर देना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका एप्लीकेशन हो जाता है कंप्लीट। आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है और सेव कर लेना है फ्यूचर के लिए। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और ध्यान रखिएगा डीएसएसबी के जितने भी फॉर्म फिल किए जाते हैं इसी तरीके से फिल किए जाते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और फोटो सिग्नेचर में दिक्कत है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अगर आप नए हो तो बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए। अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर देना ताकि वो भी इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सके। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.